Shani Rashi Parivartan 29 अप्रैल से लगा करके ग्यारह जुलाई तक Singh Rashi वालों की बढ़ जाएगी परेशानी। मित्रों नमस्कार, मैं मयंक त्रिपाठी Nav Gyan Jyotish चैनल पर आप सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत करता हूं। मित्रों 29 अप्रैल को शनिदेव राशि परिवर्तन करेंगे और लगभग ये साठ पैंसठ दिन अपनी मूल त्रिकोण राशि में कुंभ राशि में गोचर करेंगे। तो Singh Rashi के जातकों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इस वीडियो में यह जानकारी मैं देने का प्रयत्न करूंगा। तो सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि शनि देव Singh Rashi में प्रबल मारक और अकारक दोनों ही होते हैं। सबसे पहली चीज़, जब ये सप्तम भाव में भ्रमण करेंगे तो एक तरफ तो ये राजयोग बनाएंगे शश नाम का, लेकिन इस राजयोग का कोई बहुत अच्छा बेनिफिट मिलता नज़र नहीं आ रहा है, आपकी परेशानियां बढ़ेंगी। यहाँ पर शनि बैठ करके दिग्बली हो जाते हैं और जब कोई भी ग्रह दिग्बली हो जाता है तो वो जहाँ पर बैठता है उससे संबंधित या तो बहुत हानि करता है या तो बहुत बड़ा लाभ देता है। शनि अपने घर में बैठे हैं तो जाहिर सी बात है कुछ मामलों में तो आपको लाभ होगा। जैसे कि यदि आप व्यापार करते हो तो आपको विशेष लाभ होगा। इसके अलावा यदि आप पार्टनरशिप में व्यापार करते हो तो उसके लिए भी यह समय बहुत अच्छा रहेगा। लेकिन कुछ मामलों में बहुत अशुभ भी रहेगा, वह अशुभता यह रहेगी। सबसे पहली चीज़, इनकी दृष्टि जब भाग्य भाव पे जाएगी और भाग्य भाव में पहले से ही राहु विराजमान हैं, तो मान के चलिए कि भाग्य इस समय लगभग इन साठ पैंसठ दिनों तक आपका बिल्कुल भी साथ नहीं देगा। भाग्य का पाया बहुत ही ज़्यादा कमज़ोर हो जाएगा। दूसरी चीज़, शनि यहाँ पर आपकी कुंडली में लोहे के पाए पे विराजमान होने जा रहे हैं। लग्न पे इनकी दृष्टि पड़ेगी, तो जब लग्न पे दृष्टि पड़ेगी तो शनि क्या करते हैं, जहाँ पे भी दृष्टि डालते हैं उस जगह को स्लो कर देते हैं। तो बुद्धि को ये भ्रमित करने का काम करेंगे। आप जो डिसीजन लेंगे ज़्यादातर वो डिसीजन गलत होंगे। तो ऐसे में आपको परिवार से सहयोग लेना होगा। अगर परिवार के सहयोग से आप काम करोगे तो कहीं पर आपको परेशान होने की ज़रूरत नहीं है। इसके साथ साथ शनि महाराज एक दृष्टि डाल रहे हैं आपके चौथे घर पे, शत्रु दृष्टि पड़ेगी वहाँ पर भी। तो दिक्कत ये होगी, पहली चीज़ तो माता श्री का स्वास्थ्य आपके प्रभावित हो सकता है, ऐसे योग शनिदेव बना करके बैठेंगे। दूसरी चीज़, यहाँ पर जिन व्यक्तियों को छाती से संबंधित किसी भी प्रकार की कोई दिक्कत है, यानी कि आपको बीपी, कफ, अस्थमा जैसी समस्या है, तो थोड़ी दिक्कत आपके लिए उत्पन्न हो सकती है। तो अगर कोई परेशानी हो तो चिकित्सक की परामर्श आप लें।
यहाँ पर शनि आपको बहुत शुभ रिजल्ट नहीं देने वाले हैं, सावधानी से आपको काम करने होंगे। तो सावधानी आप क्या रखेंगे? सबसे पहली चीज़, 29 अप्रैल से लगा करके 11 जुलाई के बीच में आपको नीले और काले कपड़े गलती से भी आपको नहीं पहनने हैं, क्योंकि इस समय गुरुदेव बृहस्पति भी अष्टम भाव में भ्रमण कर रहे हैं, तो बहुत ज़्यादा शुभ रिजल्ट नहीं दे पाएंगे। एक तरफ गुरु के शनि बैठे हैं, दूसरी तरफ राहु पाप कत्री योग में ये रहेंगे, तो गुरु से भी बहुत ज़्यादा उम्मीद नहीं की जा सकती है। दूसरी चीज़, शनि के दुष्प्रभाव को कम करने के लिए आप अपने लग्न और लग्नेश दोनों को मजबूत करिए, यानी कि सूर्य भगवान को जल दीजिए और साथ ही साथ ओम आदित्याय नमः या ओम सूर्याय नमः इस मंत्र का अधिक से अधिक आप जप करें, तो इससे आपका कॉन्फिडेंस लेवल बढ़ जाएगा, लग्न लग्नेश मजबूत हो जाएंगे, तो शनि का ज़्यादा दुष्प्रभाव आपके ऊपर नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज़, अगर आर्थिक स्थिति की बात करें तो आर्थिक स्थिति भी यहाँ पर आपकी डामाडोल नज़र आ रही है, तो ऐसे में आप गुरुदेव के मंत्रों का सहारा ले सकते हैं या गुरुवार का व्रत रख सकते हैं, ताकि गुरुदेव जो अपना शुभ प्रभाव नहीं दे पा रहे हैं वह आपको मिलने लगेगा। विद्यार्थियों की अगर बात कर लेते हैं तो विद्यार्थियों के लिए समय की चाल अच्छी बनी हुई है, कहीं पर कोई दिक्कत नहीं है। विद्या के क्षेत्र में आपको निश्चित लाभ होता नजर आएगा। अंत में यह भी ध्यान रखिएगा कि यह जो मैं गोचर फल आपको बता रहा हूँ यह आप अपने लग्न कुंडली के अनुसार या चंद्र राशि के अनुसार देख सकते हैं। अगर लग्न कुंडली के अनुसार देखोगे तो आपको सटीकता अधिक मिलेगी, चंद्र राशि के अनुसार देखोगे तो भी लगभग 30 से 35% आपको सटीकता मिलेगी। तो उम्मीद है जानकारी आपको अच्छी लगी होगी। सार्वजनिक प्रश्न है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिएगा। अगर कुंडली दिखाना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन से नंबर लेके अपॉइंटमेंट ले करके आप कुंडली दिखा सकते हैं। मयंक त्रिपाठी को अनुमति दीजिए, कल पुनः उपस्थित होंगे अगली राशि की चर्चा के साथ। नमस्कार।